देखे आज दिल्ली जलबोड का एक अफसरों का डेलीगेशन यहां आया है राधास्वामी बेया सत्संग जहांपर दस हजार बैड की एक एशिया की सबसे बड़ी कोविट फिसिलिटी बनाई जा रही और यहांपर हम सब ने अर्विंद केजरिवाल जी की सरकार के विभाग दिल्ली जलबोड ने यहांकर यह सुनिश्चित किया है कि यहांपर तमाम स्वासकर्मियों को मरीजों को साफ पानी अच्छा पानी और रेगुलर पानी अच्छे सप्लाई के साथ पानी मिलता रहा है यहां पूरी हाइडरन डालकर जो विवस्था हमने बनाई है अंडरग यहां पे वाटर क्वालिटी के सैंपल्स की जांच भी करी जाएगी कि साफ पानी तमाम मरीजों को स्वास्थ कर्मियों को महया कराया आजाए और पानी की विवस्था के लिए हमने यहां पर दिल्ली जलबोड के एक नोडल अफसर की जिम्मेदारी लगाई है तमाम तरीके कि जो compliance होती है water quality से लेकर water supply तक उसकी वेवस्था यहाँ बनाई है और अर्विन केजरिवाल जी की सरकार यह सुनिश्चित करेगी कि यहाँ पर साफ पानी अच्छा पानी तमाम मरीजों को भी और staff को भी यहाँ पर अवश्य मिले इसी के साथ-साथ यह जो 10,000 bed की facility बनने जा रही है कि मुझे लगता है कि एक ऐसा joint venture है जिसमें चार एहम पार्टनर्स की बेहद महत्वकून भूमिका है यह चार पार्टनर्स साथ आकर काम कर रहे हैं जिसके चलते इस COVID care facility का सफल होना लगबगता है जो चार पार्टनर्स इस joint venture में एहम भूमिका निभा रहे हैं वो ह शरा है डिल्ली सरकार जो यहां पर तमाम तरीके की प्रशासनिक मदद और प्रशासनिक प्रबंध कर रही है और चौती है केंद सरकार जो सहाय था कर रही है चारो एहम पार्टनर्स मिलकर इस joint venture को चला रहे हैं और इस joint venture का सफल होना लगबगता है और यहां पर मुझे झाल